हेलो दोस्तों, आप लोग को स्वागत है अपना चैनल raushan tutorial पर और मैं हूं आप लोग के साथ रोशन कुमार। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे Sports GK के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन पर। पूरा वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखें। यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, नहीं तो वीडियो को डिसलाइक कर दें। क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है कि किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने सर्वप्रथम ओलंपिक पदक जीता था? तो किसने जीता था? लिएंडर पेस ने। दूसरा नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि शीतकालीन ओलंपिक खेल किस वर्ष प्रारंभ किए गए? तो 1924 ईस्वी में। नेट वेस्ट ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से है। नेट वेस्ट ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से। चौथा नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि कबड्डी खेल के एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो सात होती है। कबड्डी खेल के एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सात होती है। ओलंपिक म्यूजियम कहाँ स्थित है? तो लोसाने स्विट्जरलैंड में है। ओलंपिक म्यूजियम कहाँ स्थित है? तो लोसाने स्विट्जरलैंड में। भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो हॉकी है। गोल्फ गेंद का वजन कितना होता है? तो एक पॉइंट पाँच औंस होता है। ठीक है, तो गोल्फ गेंद का वजन कितना होता है? एक पॉइंट पाँच औंस। टाइगर वुड्स किस देश के गोल्फ खिलाड़ी हैं? तो यूएसए के। टाइगर वुड्स किस देश के गोल्फ खिलाड़ी हैं? तो यूएसए के। नौ नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि शिवाजी स्टेडियम दिल्ली किस खेल से संबंध है? तो हॉकी से है। शिवाजी स्टेडियम जो कि दिल्ली में है वो किस खेल से संबंध है? तो हॉकी से है। ये भी बात रखना है कि शिवाजी स्टेडियम कहाँ पे है? तो दिल्ली में है। दस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि बनाना की किस शब्द, बनाना की शब्द किस खेल से संबंध है? तो फुटबॉल से है। बनाना की शब्द किस खेल से संबंध है? तो फुटबॉल से है। किसी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन प्रतियोगिता में खिताब जीतने वाले भारत के पहली महिला बैडमिंटन खिलाड़ी अपर्णा पोपट ने कौन सा खिताब जीता? तो फ्रेंच ओपन बैडमिंटन का। किसी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन प्रतियोगिता में खिताब जीतने वाली भारत की पहली महिला बैडमिंटन खिलाड़ी अपर्णा पोपट ने कौन सा खिताब जीता? तो फ्रेंच ओपन बैडमिंटन का। सडेन हेथ शब्द किस खेल से संबंध है? तो कुश्ती से है।
भारत का सबसे पुराना फुटबॉल क्लब कौन सा है? तो अठारह सौ नवासी में स्थित है, स्थापित किया गया था। भारत का सबसे पुराना फुटबॉल क्लब कब स्थापित किया गया था? तो अठारह सौ नवासी में, 1889। बुल्स आई किस खेल स्पर्धा से संबंध है? तो निशानेबाजी से है। बुल्स आई किस खेल स्पर्धा से संबंध है? तो निशानेबाजी से। चीन का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो टेबल टेनिस है। अंजलि भागवत किस खेल से संबंधित है? तो राइफल शूटिंग से। अंजलि भागवत किस खेल से संबंधित है? तो राइफल शूटिंग से। ग्राउंड स्ट्रोक शब्द किस खेल से संबंधित है? तो टेबल टेनिस से। सवाई मानसिंह स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो जयपुर में है। सवाई मानसिंह स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो जयपुर में। पोलो खेल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो पोलो में चार होता है। अमेरिका कप किस खेल से संबंधित है? तो बास्केटबॉल से है। अमेरिका कप किस खेल से संबंधित है? तो बास्केटबॉल से। किस खेल को प्रारंभ करने के तरीके को गैम्बिट कहा जाता है? तो शतरंज को। रोइंग शब्द किस खेल से संबंध है? तो नौकायन से। चाइना कप किस खेल से संबंधित है? तो जिम्नास्टिक्स से। फर्नांडो अलोंसो किस खेल से संबंधित है? तो फार्मूला एक रेस से। वॉलीबॉल को एशियाई खेलों में किस वर्ष शामिल किया गया? तो उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में। प्रथम डेविड डिक्सन पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो नताली डू तोइट को। ट्रेफलगर ट्रॉफी किससे प्रदान की जाती है? तो राष्ट्रमंडलीय खेलों में, में भारोत्तोलन की चैंपियनशिप जीतने वाले देश को। राष्ट्रमंडल खेल का आदर्श वाक्य क्या है? तो ह्यूमैनिटी, इक्वालिटी और एवं डेस्टिनी है। राष्ट्रमंडल खेल का आदर्श वाक्य क्या है? तो ह्यूमैनिटी, इक्वलिटी एवं डेस्टिनी। एशियाई खेलों का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो चमकता सूरज है। एशियाई खेलों का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो चमकता सूरज। जिम्नास्टिक में किस आधार पर अंक दिए जाते हैं? तो परेशानी, नवीनता, शालीनता एवं और आश्वस्त गति के आधार पर। तो जिम्नास्टिक में किस आधार पर अंक दिए जाते हैं? परेशानी, नवीनता, शालीनता और आश्वस्त गति के आधार पर। ओलंपिक खेल कितने वर्षों के अंतराल में आयोजित किए जाते हैं? तो चार वर्ष के अंतराल पर।
तो ओलंपिक खेल कितने वर्ष के अंतराल पर आयोजित किए जाते हैं? तो चार वर्ष के अंतराल पर। भारत की ओर से ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो मेरी लीला रो थी। गामिनी, संजीवनी, अमर, ब्राह्मणी ये किस खेल से विविध रूप है? तो कबड्डी के है। किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी को टेस्ट क्रिकेट में सर्वाधिक रन बनाने का गौरव प्राप्त है? तो सचिन तेंदुलकर को है। किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी को टेस्ट क्रिकेट में सर्वाधिक रन बनाने का गौरव प्राप्त है? तो सचिन तेंदुलकर को। हॉकी के खेल का परिमाप कितना होता है? तो सौ गज इंटू साठ गज होता है। हॉकी के खेल का परिमाप कितना होता है? तो सौ इंटू साठ गज होता है। हॉकी में एक टीम के कितने खिलाड़ी बदल सकती है? हॉकी में एक टीम कितने खिलाड़ी बदल सकती है? तो तीन खिलाड़ी बदल सकती है हॉकी में एक टीम। प्रसिद्ध गोल्फ खिलाड़ी विजय सिंह किस देश के हैं? तो फिजी के हैं। प्रसिद्ध गोल्फ खिलाड़ी विजय सिंह किस देश के हैं? तो फिजी के हैं। पंजाब के जालंधर जिले के किस गांव को नर्सरी ऑफ हॉकी प्लेयर्स कहा जाता है? तो संसारपुर को कहा जाता है। पंजाब के जालंधर जिले के किस गांव को नर्सरी ऑफ हॉकी प्लेयर्स कहा जाता है? तो संसारपुर को। थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से है। The world beneath feet badminton के किस कोच को जीवन कथा की जीवन कथा है? तो पी गोपी चंद की। The world beneath feet badminton के किस कोच की जीवन कथा है? तो पी गोपी चंद की। यदि वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें। सुशील कुमार किस खेल स्पर्धा से संबंध है? तो कुश्ती से। सॉकर किस खेल का दूसरा नाम है? तो फुटबॉल का है। सॉकर किस खेल का दूसरा नाम है? तो फुटबॉल का है। फुटबॉल के गेंद की परिधि कितनी होती है? तो सत्ताईस इंच से अट्ठाईस इंच तक या अड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर से इकहत्तर सेंटीमीटर तक। तो फुटबॉल में गेंद की परिधि कितनी होती है? परिधि मतलब क्या? डायमीटर, उसका त्रिज्या का दुगना होता है। तो वही सत्ताईस इंच से अट्ठाईस इंच तक, अड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर से इकहत्तर सेंटीमीटर। फुटबॉल का साल्ट लेक स्टेडियम कहाँ है? तो कोलकाता है में है, जो कि भारत में। कोलकाता कहाँ पे है? भारत में पड़ता है। ए शॉट एट हिस्ट्री के लेखक कौन है? तो अभिनव बिंद्रा है। ए शॉट एट हिस्ट्री के लेखक कौन है? तो अभिनव बिंद्रा। मानवजीत सिंह किस खेल से संबंध है? तो निशानेबाजी से है। मानवजीत सिंह किस खेल से संबंध है? तो निशानेबाजी से। भारत में टेबल टेनिस एसोसिएशन कब बना है? तो उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में। भारत में टेबल टेनिस एसोसिएशन कब बना है? तो उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में।
फ्लाइंग सिख के नाम से विख्यात भारतीय धावक का नाम क्या है? तो मिल्खा सिंह है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आ चुका है एसएससी में या रेलवे में भी। तो फ्लाइंग सिख के नाम से विख्यात भारतीय धावक का नाम क्या है? तो मिल्खा सिंह, याद रखना है। उनचास नंबर क्वेश्चन करा कि वर्ष अठारह सौ अड़सठ में मार्क्विस ऑफ क्वींसबरी द्वारा किस खेल के नियमों का निर्धारण किया गया था? तो बॉक्सिंग का। वर्ष अठारह सौ अड़सठ में मार्क्विस ऑफ क्वींसबरी द्वारा किस खेल के नियमों का निर्धारण किया गया था? तो बॉक्सिंग का। चेज, फ्रीजो एवं पोन शब्द किस खेल से संबंधित है? तो खो खो से है। चेज, फ्रीजो एवं पोन शब्द किस खेल से संबंधित है? तो खो खो से। आज के लिए इतना ही। यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अपने फ्रेंड में शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट मिल सके। Thank you.